देखिए पीम्टी दो हजार ग्यारा कोशन है कोशन को ध्यान से पढ़िएगा कोशन कह रहा है कि ए बॉडी प्रोजेक्टेट वर्टिकली फ्रम दा अर्थ रीचेस तो दा हाइट इक्वल तो दा अर्थ रेडियस बिफोर रिटर्निंग तो दा अर्थ तब पावर इग्जर्टेट बाई दे ग्रेविटेशनल फोर्स इस ग्रेटेस्ट पहले तो कोशन का मकसद क्या कहना है समझा लिजेगा मतलब कह रहा है कि एक बॉडी है वो अर्थ सर्फेस पे है तो हमने का वाई ये है हमारी अर्थ माता अब एक्जाम में करने के लिए थोड़े अर्थ बनाओगे और उस सर्कल बना के समझा रहे हो आप अपने शार्टकर्ट के हिसाब समझेगा और कोई बॉडी है ये अर्थ का रेडियस है और ये अर्थ के सर्फेस पे है ठीक है और यहां से प्रोजेट की जाती है अब प्रोजेट की गई और कहते है इत रीचेस टू दा हाइट एक्वल टू दा रेडियस आफ़र्थ मतलब जहां तक पहुंचती है वो जो हाइट है वो रेडियस आफ़र्थ के एक्वल है पहुंचती है का मतलब क्या होता है यहां उसकी velocity 0 हो जाती है क्यों मतलब पहुंचती है मतलब पहुंच सकती है इसके बाद वापस आती होगी ground को hit करती होगी यह कह रहा है न की height equal to the earth radius before returning to the earth मतलब आर्थ में return होने के पहले वो इस height तर पहुंच आती है कि बाद रुकती होगी रुकती बाद वापस आती होगी ठीक है तेको जिस समय अचा ठीक है वो कहरे है इसकी power कब maximum होगी तो पहले बाद power का यहां सम्मंद क्या है तेको power का formula आप बताते हो generally याद होता w by t डबलू यहां पर हम ढूने कहां से यह तो डबलू ढूने हम जरा समझेगा power यहां पहुंचती है कुछ विलास्टी का लफडा है projected with the velocity ऐसा कुछ बूरा है उन्होंने लिकाना projected project मतब किसी velocity की गई होगी तो power का formula होता है वैसे तो w by t होता है w होता है f dot s y t और s upon t velocity होता है तो f dot v यह power का formula हो गया समझेगा यह बार नहीं गया ही और अगर मैं dot को अताता हूं तो आएगा f v cos theta v अब समोध यहां से यानि कि जो theta होता है जब theta maximum होगा उस समय उस समय हमारा power maximum होगा पहली बार समझेगा जब आप body को ऊपर present कर रहे होंगे तो gravitation force नीचे की और काम कर रहा है body ऊपर की और जा रही है सही कहा रहा हूं मैं क्या उसकी विलास्टी पूरे root में constant रहेगी तो अब जब आपने part पी आईए पहला part कह रहे है कि add the instant just before the body hits the earth जब body earth को hit करेगी अगर की तो नीचे की और लौट रही होगी क्यों और gravitation force नीचे काम कर रहा होगा यानि कि पहले part में अगर हम ध्यान से देखें तो theta उसमें 90 degree रहा होगा sorry क्या लिख रहा हूँ theta 0 degree रहा होगा तो क्या मैं कह सकता हूँ कि इस condition में power maximum रही होगी क्योंकि cause 0 की value 1 होती है that is the maximum value अब चलिए ठीक है हमने पहले part का answer दिख दिख दिया है कभी कभी क्या होता है कि हमारे more than one answer सही होते है तो जो most correct answer होता उसको check करना पड़ता है second part क्यों गलत है ये तो देखना पड़ेगा न second part कह रहा है कि it remains constant all through तो वो constant तो नहीं हो सकता ये क्योंकि height के साथ-साथ force में change हो रहा है नहीं हो रहा है जो force काम कर रहा है उस body के उपर वो काम कर रहा है GMM upon R square और जब R change हो रहा है यानि R square बोलो ये R plus H का square बोलो जब R change हो रहा है height change हो रही है तो force change हो रहा है तो power constant तो नहीं रह सकती यानि second part हमारे हिसाब से गलत है third part क्या कहता है the instant just after the body is projected जैसे body आप present करते हो तो वहाँ theta भी या 180 degree होता है उस समय पहरी चिए ठीक है 180 degree होता है इसलिक cos 180 degree minus 1 होती है तो that power will be minimum negative आजाएगी value minimum कह दीजी आप यानि maximum नहीं होगी फिर कहा गया at the height at the highest position of the body जब body highest position पे गई तो उसकी velocity 0 होगी जब velocity 0 होगी तो यहाँ power अपने आप 0 हो जाएगी क्या दिक्कत है भई भई आप 10 मंजिल मकान पे जाएगे बेट जाओ मैं बड़ी powerful हो काम कुछ कर नहीं पा रही हो तो का मतलब है body रुख गई नहाँ पर तो यानि इसका A part सही है लेकिन A part का answer हमको सबसे पहले ही मिल गया था लेकिन हमको यह check करना पड़ेगा कि B और C गलत क्यों है समझाईबार नहीं आई तो यह आपका PMT 2011 में पूछा गया है ठीक है